नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मोल्डिंग एंड कास्टिंग पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है वो लोग वीडियो को शेयर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, one of the important advantage of metal pattern over wooden pattern is that. लकड़ी के पैटर्न की तुलना में धातु के पैटर्न के महत्वपूर्ण लाभों में से एक यह है कि, ऑप्शन है it is readily available, it is easy to make, it is useful in machine moulding, D है it is less costly. तो देखिए लकड़ी के पैटर्न की तुलना में धातु के पैटर्न महत्वपूर्ण लाभों में से यह है कि यह क्या होता है कि यह मशीन मोल्ड में उपयोगी है। यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्या होता है कि देखिए लकड़ी का पैटर्न सस्ता और कम टिकाऊ होता है और मौसम के अनुसार क्या होता है इसमें विरूपण होता है, जैसे कि वर्षा के समय लकड़ी में दरारें और शीतलन आ जाती हैं और क्यों भी हो जाता है। जबकि जो धातु का पैटर्न रहता है यह आपका महंगा और टिकाऊ होता है। इसका प्रयोग मशीन मोल्डिंग में वृहद उत्पादन के लिए किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन है आपका, pattern material used for precision casting is. Precision casting के लिए उपयोग किए जाने वाले पैटर्न पदार्थ क्या हैं? ऑप्शन है wax pattern, metal pattern, wooden pattern, no pattern. देखिए प्रिसीजन कास्टिंग के लिए उपयोग किया जाने वाला जो पैटर्न होता है वह आपका होता है वैक्स पैटर्न, यानी कि मोम पैटर्न। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A. Precision casting के लिए उपयोग किए जाने वाले पैटर्न पदार्थ मोम पैटर्न है। इस विधि में क्या होता है कि एक मोल्ड बनाने में एक पैटर्न खर्च हो जाता है, इसलिए इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इन्वेस्टमेंट मोल्ड कास्टिंग कहते हैं इस प्रोसेस को। तीसरा क्वेश्चन है, which of the following pattern material are used in precision casting. Precision casting के लिए कौन सा पैटर्न मटेरियल यूज किया जाता है? ऑप्शन है आपका plaster of Paris, plastic, anodised aluminium alloy और है आपका फ्रोजन मरकरी। तो देखिए कि जो सूक्ष्म कास्टिंग के लिए जो पैटर्न यूज किया जाता है वह रहता है आपका प्लास्टिक और इसके बाद जमा पारा, ये दोनों रहता है। यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो सकता है, बी आंसर करेक्ट हो जाएगा टू एंड फोर। देखिए सूक्ष्म कास्टिंग में पैटर्न के रूप में प्लास्टिक एवं जामा पारा का प्रयोग करते हैं। सूक्ष्म कास्टिंग के द्वारा पतले काट की जबकि हल्की परिष्कृत तथा अति सूक्ष्म बीमाओं में यथार्थतापूर्ण ढलाई निर्मित की जाती हैं।
चौथा क्वेश्चन है, which of the following material is used for making pattern in investment casting method. Investment casting method में पैटर्न बनाने के लिए निम्न से कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है मोम, रबड़ और है लकड़ी और प्लास्टिक। तो देखिए जो इन्वेस्टमेंट कास्टिंग होता है इसमें जो प्रयोग किया जाता है यह रहता है आपका कि आपका मोम भी होता है, रबर भी होता है और आपका होता है प्लास्टिक भी होता है। तो वन, टू और फोर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, वन टू फोर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पांचवा क्वेश्चन है कि metal pattern are used for which. धातु प्रतिरूप किसमें प्रयुक्त होते हैं? ऑप्शन है small casting, large casting, precise and intricate casting, large scale production of casting. तो देखिए जो धातु प्रतिरूप जिसमें प्रयुक्त होता है वह रहता है आपका कि large scale production of casting, यानी कि ढलाई में बड़े पैमाने पर उत्पादन के लिए प्रयोग किया जाता है। धातु क्या होता है कि धातु प्रारूप मजबूत तथा संक्षारण रोधी, जंग रोधी होता है। धातु प्रतिरूप का उपयोग बड़े पैमाने पर वहाँ पर होता है जहाँ एक ही उत्पाद की ढलाई की जाती है। और धात्विक प्रतिरूपों के लिए जो उपयुक्त धातुएं होती हैं वो होता है आपका ढलवा लोहा होता है, एल्युमिनियम और इसके एलाय होते हैं और तांबा पर आधारित एलाय हो सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, an expandable pattern is used in. इनमें से किसमें उपभोजित पैटर्न का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है slush casting, squeeze casting, centrifugal casting, investment casting. तो जिसमें उपभोजित पैटर्न का उपयोग किया जाता है वह रहता है आपका इन्वेस्टमेंट कास्टिंग। तो यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। उपभोजित पैटर्न इन्वेस्टमेंट कास्टिंग में प्रयोग होता है। इस कास्टिंग में पैटर्न मोम या मोम जैसे खर्च हो जाने वाले पदार्थ का बनाया जाता है। इसको ताप से बालू में दबाकर मोल्ड बनाया जाता है। सातवां क्वेश्चन है, the pattern adopted for those casting where there are some portion which are structurally weak and are likely to break by the force of the reaming reaming are called. यह पैटर्न उन कास्टिंग के लिए प्रयोग किया जाता है जिसमें एक समान संरचनात्मक रूप से कमजोर भाग होते हैं तथा जो रैमिंग बलों बलों द्वारा टूट सकते हैं। ऑप्शन है loose piece pattern, follow board pattern, skeleton pattern, single piece pattern. तो देखिए यहाँ पे क्या होता है कि फॉलो बोर्ड पैटर्न उन कास्टिंग के लिए प्रयोग किया जाता है जिसमें एक समान संरचनात्मक रूप से कमजोर भाग होते हैं तथा जो रैमिंग बलों द्वारा टूट सकते हैं। यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ऐसे प्रतिरूप जो कई निश्चित विभाजन रेखा नहीं रखते हैं उन्हें सीधे सीधे मोल्ड नहीं किया जा सकता, इनको पहले एक फॉलो मोल्ड में लगाया जाता है। आठवां क्वेश्चन है, which of the following pattern is suitable for mass production of any product. किसी उत्पाद के थोक उत्पादन हेतु निम्न में से कौन सा विन्यास उपयुक्त है? तो देखिए इसके लिए जो उपयुक्त होता है यह रहता है आपका मैच प्लेट पैटर्न। यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि थोक उत्पादन या बृहद उत्पादन यानी कि मास प्रोडक्शन के लिए मिलान पट्टिका यानी कि मैच प्लेट पैटर्न का उपयोग किया जाता है। इसमें एक ही प्लेट पर एक से अधिक प्रतिरूप जोड़े जा सकते हैं तथा आवश्यकता अनुसार गेट व रनर आदि भी पैटर्न में बनाए जा सकते हैं। नौवां क्वेश्चन है, sweep pattern is used for moulding parts having. मुड़े पैटर्न का प्रयोग निम्न में वाले ढलाई के भागों के लिए किया जाता है। ऑप्शन है triangular shape, elliptical shape, uniform symmetrical shape और है complicated shape having intricate details. तो देखिए कि मुड़े पैटर्न का प्रयोग ढलाई के भागों के लिए जिनके लिए किया जाता है वह रहता है यूनिफॉर्म सिमेट्रिकल शेप के लिए किया जाता है। यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ऐसे प्रतिरूप जिनके द्वारा सममितीय तथा वृत्ताकार सांचे प्रतिरूप को ऊर्ध्व अक्ष पर टिकाकर तथा क्षैतिज तल में घुमाकर निर्मित किया जा सके बुहारी प्रतिरूप ही कहलाते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है, match plate pattern is used in. Match plate pattern का उपयोग कहाँ पर करते हैं? तो देखिए जो मैच प्लेट पैटर्न होता है इसका जो प्रयोग होता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं मैं मशीन मोल्डिंग में करते हैं। तो यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। मैच प्लेट पैटर्न में एक ही प्लेट पर एक से अधिक प्रतिरूप जोड़े जा सकते हैं। ये प्रतिरूप इस प्लेट पैटर्न को एक प्लेट के दोनों ओर सही अलाइनमेंट में पेंचों द्वारा कसकर प्राप्त किए जाते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, for mounting several parts sorry for mounting several pattern at a time which of the following type of pattern is used. एक समय पर कई सारे पैटर्न को बाउंड करने के लिए निम्न में से किस पैटर्न का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है combined pattern, loose piece pattern, sweep pattern, match plate pattern. तो देखिए इसके लिए जो प्रयोग किया जाता है कि एक समय पर एक सारे पैटर्न को माउंट करने के लिए मैच प्लेट पैटर्न का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बारह नंबर क्वेश्चन है, among the following material the shrinkage allowance is more for. निम्न में से किस धातु में सिकुड़न छूट अधिक होता है? ऑप्शन है cast iron, brass, lead, aluminium alloy. तो जिस धातु में सिकुड़न छूट अधिक होता है वह रहता है आपका लेड। तो यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, लेड।
ये छूट कितना कितना होता है किसके लिए, तो आप देख सकते हैं। बिस्मथ के लिए आपका नगण्य होता है, एल्युमिनियम एलॉय के लिए बारह से पंद्रह होता है और कांस्य के लिए आपका पंद्रह एम एम पर मीटर लंबाई होता है, शुद्ध एल्युमिनियम के लिए सत्रह एम एम पर मीटर होता है और सरल कार्बन इस्पात के लिए बीस एम एम पर मीटर होता है और ग्रे कास्ट आयरन के लिए आपका ऋणात्मक छूट रखा जाता है और शीशा के लिए आपका रखा जाता है पच्चीस एम एम पर मीटर लंबाई। तेरह नंबर क्वेश्चन है, the purpose of providing a draft allowance on the pattern is. पैटर्नों पर ड्राफ्ट छूट प्रदान करने का मेन उद्देश्य क्या होता है? तो देखिए ये पैटर्न छूट प्राप्त करने का जो मेन उद्देश्य होता है यह होता है कि आपका to remove the pattern easily from the moulding, यानी कि मोल्ड कैविटी से पैटर्न को आसानी से हटाने हेतु प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे दिया है ड्राफ्ट अलाउंस, प्रतिरूप के लंबवत सतहों में ड्राफ्ट अलाउंस दिया जाता है। इससे पैटर्न को मोल्ड में से निकालने पर उसमें दरारें क्षतिग्रस्त नहीं होती हैं। इससे पैटर्न की लंब सतहों को टेपर बना दिया जाता है। टेपर की मात्रा सतह के लंब साइज तथा मोल्डिंग की विधि पर निर्भर करती है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, an allowance that is given along the vertical wall of the pattern for ease to withdrawal of the pattern from sand is known as. मतलब दीवार पर ऊर्ध्वाधर छूट पैटर्न को बालू से आसानी से निकालने को के लिए दी जाती है, यह छूट को किस नाम से जाना जाता है? तो इस छूट को हम लोग जानते हैं ड्राफ्ट अलाउंस के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ड्राफ्ट अलाउंस। ड्राफ्ट अलाउंस यही देखिए क्या है कि प्रतिरूप के लंबवत सतहों में ड्राफ्ट अलाउंस दिया जाता है। इसमें पैटर्न को मोल्ड में से निकालने पर उसमें दीवारें क्षतिग्रस्त नहीं होती हैं। इसमें पैटर्न की सतह जो लंबवत सतहों को टेपर बना दिया जाता है। टेपर की मात्रा सतह के लंब साइज तथा मोल्ड की विधि पर निर्भर करता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, Shrinkage shrinkage allowance is made by. संकुचन छूट किसके द्वारा बनाई जाती है? तो देखिए जो संकुचन छूट रहता है यह आपका बनाया जाता है कि adding to external dimension and subtracting from internal dimension by विमाओं में वृद्धि तथा आंतरिक विमाओं में कमी करके बनाई जाती है। यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, the allowance that is provided to compensate for the construction contraction of metal during its solidification is known as. धातु के घनीकरण के दौरान होने वाली सिकुड़न की क्षतिपूर्ति हेतु दी गई छूट को क्या कहते हैं? ऑप्शन है machining allowance, shrinkage allowance, taper allowance, camber allowance. तो देखिए धातु के घनीकरण के दौरान होने वाली सिकुड़न की क्षतिपूर्ति हेतु दी गई छूट को हम लोग बोलते हैं श्रिंकेज अलाउंस। तो यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, श्रिंकेज अलाउंस। और देखिए घनी के दौरान होने वाले धातु के घनीकरण के दौरान होने वाले सिकुड़न की क्षतिपूर्ति हेतु जो छूट दी जाती है सिकुड़न छूट यानी श्रिंकेज छूट दी जाती है, सबके लिए कितना कितना होता है। बिस्मथ के लिए आपका नगाड़ होता है, एल्युमिनियम के लिए बारह से पंद्रह एम एम पर मीटर होता है और ब्रोंज के लिए पंद्रह एम एम पर मीटर होता है, शुद्ध एल्युमिनियम के लिए सत्रह एम एम पर मीटर होता है और साधारण कार्बन स्टील के बीस एम एम पर मीटर होता है लेंथ में। ग्रे कास्ट आयरन होता है ऋणात्मक। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, least shrinkage allowance is provided for the following. निम्न के लिए न्यूनतम संकुचन छूट प्रदान किया जाता है। ऑप्शन है brass, aluminium, cast iron, lead. तो जिसके लिए न्यूनतम संकुचन छूट प्रदान किया जाता है वह रहता है आपका कास्ट आयरन। यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, कास्ट आयरन। तो देखिए कास्ट आयरन है, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए क्या होता है, कास्ट आयरन के न्यूनतम संकुचन छूट प्रदान किया जाता है। इसमें जो संकुचन छूट रहता है यह सात से लेकर दस एम एम पर मीटर दिया जाता है और सीसा के लिए सबसे अधिक लगभग पच्चीस एम एम पर मीटर संकुचन छूट दिया जाता है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, the taper provided on pattern for its easy and clean withdrawal from the mould is called. सांचे के सरलतापूर्वक और सफाई से निकालने के लिए पैटर्न पर बनाए जाने वाले टेपर को क्या कहते हैं? तो इस टेपर को हम लोग बोलते हैं ड्राफ्ट अलाउंस, ड्राफ्ट अलाउंस बोलते हैं। तो यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ड्राफ्ट अलाउंस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, in order to facilitate the withdrawal of pattern, pattern को निकालने के लिए, निकालने में सुविधा के लिए क्या किया जाता है? तो देखिए पैटर्न को निकालने में सुविधा के लिए हम लोग क्या करते हैं कि पैटर्न पर ड्राफ्ट की व्यवस्था की जाती है। तो यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि pattern is provided on pattern, draft is provided on pattern. क्या होता है यहाँ पर कि देखिए कि पैटर्न को निकालने में सुविधा के लिए पैटर्न पर दी जाने वाली छूट ड्राफ्ट छूट होती है और पिघली धातु ठंडा होने पर सिकुड़ती है। इससे क्या होता है कि पैटर्न में सिकुड़न या संकुचन के लिए दी जाने वाली छूट संकुचन छूट कहलाती है। बीस नंबर क्वेश्चन है, draft and pattern for casting is provided for. ढलाई के लिए प्रतिरूप पर ड्राफ्ट प्रदान की जाती है। तो देखिए ढलाई के लिए प्रतिरूप पर जो ड्राफ्ट प्रदान की जाती है यह किया जाता है कि मोल्ड से सुविधापूर्वक निकालने के लिए टेपर, यानी कि taper of facilitate remove from mould. तो यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, What is the value of taper angle provided in draft? Draft allowance में प्रदान किए जाने वाला शंकु कोण का मान कितना होता है? टेपर एंगल का मान कितना होता है? तो यह टेपर एंगल का मान होता है जीरो से तीन डिग्री होता है। प्रतिरूप की लंबवत सतहों में ड्राफ्ट अलाउंस दिया जाता है। इससे पैटर्न को मोल्ड में से निकालने पर उसकी दीवारें क्षतिग्रस्त नहीं होती। इसमें पैटर्न की लंबवत सतहों को टेपर बना दिया जाता है। टेपर की मात्रा सतह के लंबवत साइज तथा मोल्डिंग की विधि पर निर्भर करती है। हैंड मोल्डिंग में क्या होता है कि 10 से 20 एम एम पर मीटर अथवा 1 से 2 डिग्री बाह्य सतहों के लिए होता है। और मोल्ड जो मशीन मोल्डिंग में क्या होता है कि 10 मीटर पर मीटर एम एम पर मीटर होता है अथवा 1 डिग्री होता है। 22 नंबर क्वेश्चन है कि सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को मिलान करना है। सूची फर्स्ट में जो दिया है यह दिया है कि कास्ट की जाने वाली सामग्री, और जो सूची सेकंड है वह सिकुड़न छूट पर जो दिया है या एम एम पर मीटर में दिया है, आपको मिलान करना है। तो देखिए क्या होता है कि इसके मिलान करने के लिए किया जाता है कि जो ग्रे कास्ट आयरन होता है इसका 7 से 10 होता है, तो ये आपका पहले से मिल जाएगा। और जो ब्रास का होता है ये आपका 15 एम एम पर मीटर होता है, और जो स्टील होता है ये आपका 20 एम एम पर मीटर होता है, और जो जिंक होता है ये आपका 24 एम एम पर मीटर होता है। तो यहाँ पे आपका ऐसा ऑप्शन कौन सा दिख रहा है, पहला ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे आपका पहला आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 23 नंबर क्वेश्चन है, negative allowance is provided on the pattern to take care of. Pattern पर ऋणात्मक छूट प्रदान की जाती है किसके लिए? देखिए जो पैटर्न पर ऋणात्मक छूट प्रदान की जाती है यह किया जाता है कंपन छूट के लिए, यानी कि 10 से एक अलाउंस के लिए दिया जाता है। तो मोल्डिंग प्रक्रिया में पैटर्न को मोल्ड से बाहर निकालने से पहले पैटर्न को थपथपाया जाता है, जिससे मोल्डिंग रेत प्रतिरूप की सतहों को छोड़ देता है। थपथपाकर या हिलाकर पैटर्न को मोल्ड में से बाहर निकालने में मोल्ड की बाह्य मापें साइज में बढ़ जाती हैं, जबकि अंदरूनी मापें साइज में घट जाती हैं। इसलिए पैटर्न को वांछित से कुछ कम साइज का बनाया जाता है। इस छूट को कंपन छूट कहते हैं। यह छूट ऋणात्मक होती है तथा केवल बड़ी कास्टिंग में ही दी जाती है। 24 नंबर क्वेश्चन है, shrinkage allowance on pattern is provided to compensate for shrinkage when. Pattern पर सिकुड़न छूट प्रदान की जाती है ताकि सिकुड़न की जो क्षतिपूर्ति करे जब कब करे कि the temperature the temperature of solid phase drop from freezing to room temperature. तो ठोस अवस्था का तापमान फ्रीजिंग तापमान से कमरे के तापमान पर गिरता है, तो ये किया जाता है। तो यहाँ पे आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 25 नंबर क्वेश्चन है, the contraction allowance provided on the pattern and core boxes compensate for the following type of contraction.
तो पैटर्न और कोर बॉक्सों पर निम्नलिखित प्रकार के संकुचन के लिए संकुचन छूट दी जाती है। ये जो छूट दी जाती है आपका दिया जाता है सॉलिड कंट्रैक्शन के लिए, यानी कि ठोस संकुचन के लिए छूट दिया जाता है। संकुचन छूट है क्या कि जब धातु ठंडी होकर जमती है तो वह सिकुड़ती है, इसलिए जितना कोई धातु सिकुड़ता है वही उसकी संकुचन छूट कहलाती है और उतना ही पैटर्न को वस्तु के आवश्यक साइज से बड़ा बनाया जाता है। किसी धातु के संकुचन की मात्रा उसके प्रकार, संगठन और ढाली जाने वाली वस्तु के डिजाइन, उड़ेलते समय धातु का तापमान तथा इसके ठंडा होने की दर पर निर्भर करता है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, in solidification of metal during casting compensation for solid contraction is. Casting के दौरान धातु के ठोसीकरण में ठोस संकुचन के लिए क्षतिपूर्ति की जाती है। तो देखिए जो क्षतिपूर्ति की जाती है यह किया जाता है कि provided by the oversize pattern, oversize pattern प्रदान करके की जाती है। इस प्रकार कास्टिंग की वास्तविक परिमाप में की गई वृद्धि को संकुचन छूट कहते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, die cores are placed in the, die core रखे जाते हैं। तो देखिए जो डाई कोर कहाँ पे रखे जाते हैं, तो जो डाई कोर होते हैं यह मोल्ड के आधे में किसी तरफ रखे जाते हैं। कोर का प्रयोग ढलाई में वांछित जगह पर खोखला स्थान बनाने के लिए किया जाता है। चेपलेट का प्रयोग जो होता है यह कोर को सहारा प्रदान करने के लिए किया जाता है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, the term cope drag and core are associated with. Cope drag एवं कोर किससे संबंधित होते हैं? तो देखिए कोप ड्रैग और कोर जिससे संबंधित होते हैं ये रहता है आपका कास्टिंग से संबंधित होता है। तो यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। कैप और ड्रैग के बारे में हम आपको बता देते हैं। और कोप देखिए जो कोप रहता है कि कोप रहता है जो ढलाई में ऊपरी बॉक्स को कोप कहते हैं, इसको ड्रैग पर डबल पिन से जोड़ा जाता है। और जो ड्रैग रहता है यह ढलाई में नीचे वाले भाग को ड्रैग कहते हैं, ड्रैग पर ही कोप को जोड़ा जाता है। और कोर क्या है, ढलाई को आवश्यकता अनुसार खोखला बनाने के लिए रेत के विभिन्न आकारों की आकृतियाँ मोल्ड में प्रयोग की जाती हैं, जिन्हें हम लोग कोर कहते हैं। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, an important factor to be taken into account while designing a core print is. एक कोर प्रिंट का डिजाइन तैयार करते समय क्या ध्यान में रखा जाता है? तो देखिए इसको ध्यान में यही रखा जाता है कि मोल्डिंग सैंड कैरेक्टरिस्टिक। तो यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि कोर प्रिंट का डिजाइन तैयार करते समय ध्यान रखा जाने वाला महत्वपूर्ण तत्व संकुचन बालू की विशेषता होती है। कोर को मोल्ड में सहारने के लिए मोल्ड में केविटी बनाई जाती है। यह केविटी बनाने के लिए पैटर्न में ही कुछ भाग उभार दिए जाते हैं, इन्हें उभरे हुए भाग को हम लोग कोर प्रिंट कहते हैं।
तीस नंबर क्वेश्चन है, which of the following is is used to make hollow cavity in casting. खोखला गुहिका बनाने के लिए ढलाई में क्या प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है स्क्रू, कोर, गेट, पैटर्न। तो खोखला गुहिका बनाने के लिए ढलाई में जो प्रयोग किया जाता है वह रहता है आपका कोर रहता है। यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, कोर। खोखला गुहिका बनाने के लिए ढलाई में कोर प्रदान किया जाता है। खोखली ढलाई में छिद्र कैविटी बनाने के लिए कोर का प्रयोग किया जाता है। कोर मोल्ड का एक भाग होता है और कोर को कोर बॉक्स में कोर सैंड द्वारा बनाया जाता है। कोर का जो निर्माण होता है मोल्डिंग शॉप में होता है और एक कोर में केवल एक कास्टिंग बनाई जा सकती है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, sand used for making core is. Core बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला रेत क्या है? ऑप्शन है green sand, dry sand, loam sand, oil sand. तो देखिए sand used for making core is, ये रहता है आपका ऑयल सैंड। की कोर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला जो रेत रहता है वह ऑयल सैंड रहता है। ऑयल सैंड है क्या कि इसे कोर सैंड के नाम से भी जाना जाता है। इस सैंड का प्रयोग कोर बनाने के लिए किया जाता है। इसमें क्या होता है कि सिलिका सैंड के आलसी का तेल या किसी अन्य प्रकार के तेल को बाइंडर की तरह प्रयोग करते हैं। ग्रीन सैंड क्या है? तो ग्रीन सैंड यह सैंड प्राकृतिक या नमी अवस्था में होती है, इसलिए इसे ग्रीन सैंड कहते हैं। इसका दूसरा नाम टेपर्ड सैंड भी होता है। इस सैंड में सत्तर प्रतिशत सैंड होता है तथा तीस परसेंट आपका क्ले मिला रहता है और इसमें छः से आठ प्रतिशत तक जल भी मिला रहता है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि for small and intricate casting the sand grain should be. छोटे एवं जटिल आकृति की कास्टिंग के लिए बालू के कण कैसा होना चाहिए? तो देखिए छोटे एवं जटिल आकृति की कास्टिंग के लिए बालू के कण जो होना चाहिए वह महीन होना चाहिए। तो यहाँ पे आपका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, महीन होना चाहिए। बहुत उच्च गुणवत्ता की कास्टिंग के लिए सिलिका रेत के स्थान पर जिरकोन तेल रेत या आलोवाइन रेत, चमोटी रेत तथा क्राइम मैग्नेसाइट रेत का प्रयोग किया जाता है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, which one of the following is not a property of a sand mould. निम्न में से कौन सा सैंड मोल्ड का गुण नहीं है? ऑप्शन है परमिबिलिटी, कोलैप्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ, फ्लूडिटी। तो देखिए कि जो सैंड मोल्ड का गुण नहीं है वो है आपका फ्लूडिटी। तरलता क्या है कि सैंड मोल्ड का गुण नहीं होता है। मोल्डिंग के गुण क्या क्या होते हैं हम आपको बता देते हैं। देखिए परमिबिलिटी होता है यानी कि पारगम्यता, कोहेसिव यानी कि ससंजक होता है, एडहेसिव मतलब असंजक होता है, और फिर आपका होता है प्लास्टिविटी यानी कि प्लास्टिकता भी होती है, और रिफ्रैक्टरी होता है यानी कि तापसा भी होना चाहिए, और केम और है आपका रासायनिक प्रतिरोधकता भी उसमें होना चाहिए, और आपका बॉन्डिंग प्रॉपर्टी भी उसमें होना चाहिए, और फ्लोएबिलिटी भी होना चाहिए यानी कि प्रवाह की क्षमता होनी चाहिए।
और है आपका कि ग्रीन स्ट्रेंथ भी होना उसमें ज़रूरी होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, green sand mould indicate that, आर्द्र बालू मोल्ड संकेत करता है कि, तो आर्द्र बालू मोल्ड संकेत जो करता है ये संकेत करता है कि मोल्ड कंटेन मॉइस्चर, मोल्ड में नमी की मात्रा उपस्थित होती है। तो यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। आर्द्र बालू नमी युक्त होती है, इसमें छः से आठ प्रतिशत तक पानी की मात्रा तथा अट्ठारह से तीस प्रतिशत तक क्ले की मात्रा होती है। आर्द्र बालू को सुखाने की आवश्यकता नहीं होती है, इसकी कास्टिंग आर्द्र अवस्था में ही की जाती है, क्योंकि यह बालू नमी युक्त होती है इसलिए इसकी पारगम्यता अच्छी होती है। और आप लोग ये भी नोट रखिए कि जब मोल्ड बनाने के लिए आर्द्र बालू का प्रयोग किया जाता है तो उसे आर्द्र बालू मोल्डिंग भी कहते हैं। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, in a green sand moulding process uniform ramming leads to, यानी कि एक ग्रीन सैंड मोल्डिंग प्रक्रिया में एक समान रैमिंग बढ़ाता है। तो देखिए जो एक समान रैमिंग बढ़ाता है ये रहता है greater dimensional stability of the casting, casting की अधिक विमीय स्थिरता को बढ़ाता है। तो ग्रीन सैंड मोल्डिंग प्रक्रिया में मोल्ड बालू में पैटर्न को लगाकर एक समान दबाया जाता है, जिससे बालू सभी स्थानों पर एक ही घनत्व में दबती है। अतः ग्रीन सैंड मोल्डिंग प्रक्रिया में ढलाई की अधिक विमीय स्थिरता प्राप्त होती है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है आपका, the ability of the mould sand to withstand extreme temperature level is known as, अधिक तापमान स्तर को सहने करने की मोल्ड बालू की सामर्थ्यता कहलाती है। Plasticity, porosity, collapse, collapsibility, refractoriness. तो अधिक तापमान स्तर को सहन करने वाली मोल्ड बालू की सामर्थ्यता जो होती है यह आपका कहलाता है ताप सहायता कहलाता है। यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। यह गुण मोल्डिंग बालू के ताप सहने के गुण को प्रदर्शित करता है। सिलिका रेत में यह गुण सर्वाधिक पाया जाता है। यह बालू का मुख्य अवयव होता है और बालू के इस गुण की कमी के कारण कास्टिंग की सतहें भी साफ सुथरी प्राप्त नहीं होती हैं। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, the property of a sand by virtue of which it take any desired pattern shape under pressure and retain it after the pressure is removed is known as. बालू का गुण जिसके कारण दाब के अंतर्गत वांछित पैटर्न आकृति बनता है और दाब हटाने पर यह आकृति बनी रहती है, तो यह क्या रहता है आपका कि प्लास्टिसिटी रहता है। तो एक अच्छा मोल्ड प्राप्त करने के लिए प्लास्टिकता का गुण होना बहुत अच्छा माना जाता है। यह प्लास्टिकता का गुण बालू में नहीं होगा तो सही ढंग से कैविटी नहीं बन पाएगी। तो बालू अपने प्रारंभिक अवस्था में आने की कोशिश करे तो यह अवांछनीय होता है।
अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, the sand grain stick together by the dead property of moulding sand. ढलाई बालू की कौन सी विशेषता के द्वारा बालू के कण परस्पर जुड़े रहते हैं? तो ये जो जिसके कारण ये आपका जुड़ते हैं कोहेसिवनेस के कारण जुड़े रहते हैं। कोहेसिवनेस यानी कि ससंजकता होता है। तो ससंजकता क्या है कि इस गुण के फलस्वरूप बालू के कण परस्पर एक दूसरे में चिपकते रहते हैं। अतः सांचे में जब पिघली धातु डाली जाती है तो धातु के प्रवाह से बालू के बह जाने या सांचे के टूटने की संभावना कम होती है। बालू की सामर्थ्य इस गुण पर आधारित है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, permeability of the foundry sand is. ढलाईशाला की रेत में विशिष्ट चुंबकशीलता होती है। तो ढलाईशाला की रेत में विशिष्ट जो चुंबकशीलता होती है यह आपका गैस या वायु को निकालने की अनुमति के लिए सूक्ष्म रंध्रता होता है, यानी कि porosity of permit to escape of gases और एयर। यहाँ पे थर्टी नाइन का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चालीस नंबर क्वेश्चन है कि परमिबिलिटी इज पुअर फॉर, पारगम्यता किसमें अल्प होती है? तो देखिए जो पारगम्यता जिसकी अल्प होती है वह रहता है आपका फाइन ग्रेन। यहाँ पे आपका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा fine grain. Forty one number question है, the shape and size of sand grain affected the following property. बालू के कणों की आकृति और आकार निम्नलिखित में से किस गुण को प्रभावित करता है? ऑप्शन है एडहेसिवनेस, पोरोसिटी, रिफ्रैक्टरीनेस और है स्ट्रेंथ। तो पारगम्यता इस तो यहाँ पे बालू के कणों की आकृति और आकार जिस गुण को प्रभावित करता है वह गुण रहता है आपका पोरोसिटी। बालू के कणों की आकृति और आकार सांद्रता गुण को प्रभावित करता है। यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, cohesiveness of sand depend upon, रेत की संसक्तता किस पर निर्भर करती है? तो जो रेत की संसक्तता निर्भर करता है यह आपका grain size and shape of sand particle, यानी कि रेत के कणों का आकार व माप पर भी निर्भर करता है, बंधक पदार्थ पर भी निर्भर करता है और मॉइस्चर कंटेंट पर भी निर्भर करता है। यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, all of these. Forty three number question है, for good permeability of mounting sand sorry of moulding sand the following is not a desirable characteristic. Moulding रेत की अच्छी पारगम्यता के लिए निम्न में से क्या एक वांछित लक्षण नहीं है? ऑप्शन है higher percentage of silica, large grain size, lower silt percentage, sand mixture containing grain of all size. तो मोल्डिंग रेत की अच्छी पारगम्यता के लिए निम्न में से जो वांछनीय गुण नहीं है, लक्षण नहीं है, वो है कि sand mixture containing grain of all size, रेत मिश्रण में सभी आकार के कणों का होना, यही आपका खराब होता है। कि मोल्ड में अच्छी पारगम्यता के कारण ही कास्टिंग के समय गैस बाहर निकलती है। कणों के आकार बड़े होने से पारगम्यता में सुधार होता है, परंतु सरफेस फिनिशिंग खराब प्राप्त होती है।
फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, sands are graded according to their, बालू को किस आधार पर वर्गीकृत करते हैं? तो देखिए जो बालू होता है इसे हम लोग वर्गीकृत करते हैं कि मिट्टी की मात्रा तथा दाने के आकार के आधार पर। तो clay content and grain size यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए मिट्टी की मात्रा तथा दाने के आकार पर बालू को वर्गीकृत किया जाता है तथा 0.1 mm से छोटे रेत के कणों को हम लोग क्ले कहते हैं। क्ले के कण महीन होने के कारण पानी में मिलकर एक पेस्ट बनाते हैं जो कि सिलिका रेत के कणों पर लिपट जाता है। 45 नंबर क्वेश्चन है, the property of sand due to which it evolves a great amount of steam and other gases is called. अधिक मात्रा में भाप और अन्य गैसों का उत्सर्जन करने के रेत के गुण को क्या कहते हैं? तो इसके इस गुण को हम लोग बोलते हैं परमेबिलिटी। यहाँ पे आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि परमेबिलिटी के गुण के फलस्वरूप वायु तथा कास्टिंग से उपजी अन्य गैसें बालू के अंदर से होकर पास हो जाती हैं तथा कास्टिंग को कोई हानि नहीं पहुंचाती हैं। यह गुण मोटे सिलिका रेत में अधिक पाया जाता है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो वीडियो को कर दीजिए लाइक। अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया वो लोग वीडियो को कर दें शेयर। इसके नेक्स्ट वीडियो हम लोग देखेंगे कल, तो आप लोग उसे देखना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.